लेकिन कोई भी नहीं जानता था कि बचे हुए चार मजिंगलानी Lions दोबारा से बदला लेने आएंगे। रात का समय था, किंकी टेल और Mr. T दोनों अलग-अलग जगह पर थे। किंकी टेल अकेला बैठा था कि तभी चार मजिंगलानी Lions उससे बदला लेने के लिए आ गए और मजिंगलानी Lions के पहुंचते ही उनके बीच जबरदस्त लड़ाई शुरू हो गई। चारों मजिंगलानी Lions ने उस अकेले किंकी टेल को दबोच लिया और उस पर जबरदस्त हमला करने लगे। उनके हमले से किंकी टेल बुरी तरह से जख्मी हो गया था। वो उन चारों की गिरफ्त से छूटने की और वहां से भागने की पूरी कोशिश कर रहा था, लेकिन चारों मजिंगलानी Lions द्वारा किया गया हमला बहुत ही ज्यादा खतरनाक था। उन्होंने न केवल उसकी रीढ़ की हड्डी तोड़ डाली बल्कि उसे चीर फाड़ भी करने लगे थे। तभी वहीं पर अचानक से Mr. T भी आ गया था और Mr. T ने दो मजिंगलानी Lions पर हमला कर दिया था। किंकी टेल पूरी तरह से घायल हो गया था। इसके बावजूद भी उसका भाई दो मजिंगलानी Lions से लड़ रहा था, पर वो ये भी जानता था कि वो कुछ भी नहीं कर पाएगा। इससे पहले कि वो चारों Lions उस पर भारी पड़ते, वो वहां से भाग गया था। इसके बाद चारों मजिंगलानी Lions ने किंकी टेल को छोड़ दिया और Mr. T के पीछे भागने लगे। अगर Mr. T पकड़ा जाता तो उसका हाल भी उसके भाई किंकी टेल के जैसा ही होता। Mr. T तो वहां से भागने में कामयाब हो गया था, पर मजिंगलानी Lions अपना अधूरा काम छोड़कर जो गए थे अब उसे पूरा करेंगे। किंकी टेल अधमरा पड़ा हुआ था और वो गहरी गहरी सांसें ले रहा था और तभी वो चारों वहां पर आ पहुंचे और उन्होंने किंकी टेल को मार डाला। पर हैरान कर देने वाली बात तो यह है कि सुबह एक लकड़बग्गा और गिद्ध ने किंकी टेल की लाश को खा लिया था, जो एक समय एक शानदार और खूबसूरत लायन हुआ करता था। अपने भाई की मौत के बाद जख्मी Mr. T को पश्चिम की ओर जाते हुए देखा गया था और Mr. T ने यह मान लिया था कि अब वह अकेले कुछ भी नहीं कर सकता है और ना ही वो अकेला उस इलाके की हिफाजत कर सकता है। तभी Mr. T ने यह सोचा कि वह अपने पुराने कोलिजन यानी कि अपने भाइयों के पास वापस लौट जाएगा। मुकुल और उसके बाकी भाई अब पिता बन चुके थे और अब उन्हें अपने बच्चों की हिफाजत करनी थी। मुकुल इस बात को अच्छे से जानता था कि अगर कोई बाहरी शेर उसके इलाके में आ गया तो उसका अंजाम क्या होगा। भले ही Mr. T एक समय उसका भाई था और उसके कॉलिजन का हिस्सा था, पर अब वो एक घुसपैठिया ही था। उस हिंसक Mr. T की वजह से ही शाबी सेंट्स का अब तक का सबसे बड़ा और ताकतवर कॉलिजन मापोगो कॉलिजन टूट चुका था। Mr. T के अपने पुराने कॉलिजन में वापस लौटने के बाद मुकुल को खुशी नहीं हुई, पर मापोगो lions coalition के बाकी तीनों भाइयों स्कार, प्रीटी बॉय और रास्ता ने उसे स्वीकार कर लिया था। ये उसके लिए बहुत ही अच्छी बात थी कि इतने दिनों के बाद भी उसके पुराने साथियों ने उसे अपना बना लिया था। पर Mr. T तो Mr. T ही था, क्योंकि ये ना तो उसका प्राइड था और ना ही इसमें जो बच्चे थे वो उसके थे। सभी लोग ये जानते थे कि Mr. T उस प्राइड के कप्स को अपना बना लेगा, पर कोई ये भी नहीं सोच सकता था कि Mr. T ने उन बच्चों के साथ क्या किया।
उसने कुछ ही दिनों में बच्चों को मारना शुरू कर दिया था। वो हमेशा ही इसी फिराक में रहता था और जब कोई कब्स प्राइड से अकेला दूर दिखता था तो वो उसे मार डालता था और उसे खा भी जाता था। और उस प्राइड के दूसरे Lions उस पर ज़्यादा ध्यान नहीं दे रहे थे। वैसे अगर देखा जाए तो उस प्राइड के सभी बच्चे Mr. T के भतीजे और भतीजियां ही थे, पर उसके भाई Mr. T के इस खूनी खेल को रोकने की कोशिश भी नहीं कर रहे थे। Mr. T प्राइड पर कब्जा करने के लिए प्राइड की लाइनस के साथ मीटिंग करना चाहता था, इसी वजह से वो उनके बच्चों को बहुत ही बेरहमी से मारकर खा जाता था। और कुछ दिनों बाद वही हुआ जो Mr. T चाहता था। अब वो उस प्राइड का राजा बन चुका था। अगले दो सालों में मजिंगलानी Lions ने मापोगो lions के लगभग सभी इलाकों में कब्जा कर लिया था और Mr. T और किंकी टेल के न केवल सभी इलाके पर कब्जा कर लिया था बल्कि उसके सारे के सारे बच्चों को मार भी डाला था। इसके बाद कई दिनों तक शाबी सैंड्स में कोई लड़ाइयां नहीं हुई। वहीं दूसरी ओर प्रीटी बॉय और रास्ता कहीं गायब हो गए थे। हर किसी को यही लगता था कि उन दोनों को मजिंगलानी Lions ने मार डाला है। एक समय ऐसा था जब मापोगो lions का पूरे शाबी सैंड्स पर राज हुआ करता था, पर अब उनका अस्तित्व खत्म होता जा रहा था क्योंकि टेल पहले ही मारा जा चुका था और प्रीटी बॉय और रास्ता कहीं गायब हो चुके थे। अब केवल बचे थे मुकुल, Mr. T और स्कार। Mr. T 10 साल का था जबकि स्कार 12 साल का था और मुकुल 14 साल का था। अब तीनों की उम्र बढ़ रही थी और वहीं दूसरी तरफ विरोधी शेरों का दबदबा भी बढ़ रहा था। ऐसे में सबको उनका अंत करीब ही लग रहा था। 16 मार्च 2012 को 5 शेरों का और एक गठबंधन दक्षिण से मापोगो lions के इलाके में आ गया था। उस कॉलिजन का नाम था सेलाटी कोलिजन। सेलाटी मापोगो lions के इलाके में घुसते ही उनके पीछे पड़ गए थे। वे पांचों Lions युवा, शक्तिशाली और खतरनाक थे। उन पांचों सेलाटी Lions ने मापोगो lions से एक Lions को अलग कर दिया था और वो मापोगो कोई और नहीं बल्कि Mr. T ही था। Mr. T को अपने इलाके को बचाने के लिए उन सेलाटी Lions से लड़ना ही पड़ा। इस लड़ाई में Mr. T का जीत पाना या उन पांचों सेलाटी Lions से बच पाना बहुत ज्यादा मुश्किल लग रहा था, क्योंकि जिस बेरहमी और ताकत से उन्होंने Mr. T पर हमला कर दिया था उससे ऐसा ही लगता था कि अब Mr. T जिंदा नहीं बच पाएगा। उसकी रीढ़ की हड्डी पर बहुत बड़ा जख्म हो चुका था और उसकी पीछे की दोनों टांगें अब किसी काम की नहीं रही थीं। चारों Lions उसकी बड़ी अच्छी रणनीति के साथ Mr. T को मारने की कोशिश कर रहे थे। फिर उसे वो चारों सेलाटी लाइन अधमरा छोड़कर कहीं चले गए और इसके बाद वो दोबारा से वहीं वापस आए और उन्होंने फिर से खूनी खेल शुरू कर दिया। Mr. T अपनी जान बचाने के लिए उनसे लड़ने की कोशिश कर रहा था, पर Mr. T की रीढ़ की हड्डी टूट जाने की वजह से उसका पीछे का हिस्सा पूरी तरह से अपाहिज जैसा हो गया था। इसके बावजूद भी वो जिस तरह से लड़ने की कोशिश कर रहा था, जिस तरह से अपने आप को बचाने की कोशिश कर रहा था, इससे पता चलता है कि वो कितना दमखम वाला शेर था। पर फिर भी वो सेलाटी लाइन से बच नहीं पाया और आखिरकार उसकी मौत सेलाटी Lions के द्वारा हो चुकी थी। Mr. T की मौत के बाद सेलाटी Lions ने यह ऐलान कर दिया था कि अब उन्होंने Mr. T के इलाके पर कब्जा कर लिया है और अब वो बन चुके थे Mr. T के इलाके के नए किंग। मापोगो लायन कोलिजन का अंत इतना खतरनाक होगा किसी ने यह सोचा भी नहीं था। मापोगो Lions ने करीब छह साल तक पूरे के पूरे शाबी सैंड्स में राज किया था और इनका आतंक, खून खराबा और इतनी हत्याएं आज तक के इतिहास में किसी भी लायन कॉलिजन ने नहीं की थी जितना कि मापोगो के राज में हुआ था। पर यह भी अफसोस है कि इन मापोगो Lions का अंत इतना खतरनाक होगा ये किसी ने सोचा भी नहीं था। मापोगो लायन कोलिजन में बचने वाले केवल दो ही लायन थे, मुकुल और स्कार। इन दोनों के अलावा इनके कप्स भी बचे थे जो कि ओटावा प्राइड में रह रहे थे। उसमें तीन बड़ी लाइनेस भी थीं और दो शेर थे। हम लोगों को यह कहानी जानकर जरूर उनका व्यवहार हैवानियत भरा लग सकता है, पर उन मापोगो Lions ने वही किया जो कि जंगल में सरवाइव करने के लिए उन्हें करना चाहिए था। अगर वो ऐसा नहीं करते तो शायद वो भी इतने दिनों तक जीवित नहीं रह सकते थे। तो दोस्तों, आप लोगों को वीडियो कैसा लगा? पसंद आए उसे लाइक करें और अपने दोस्तों के साथ शेयर करें। हमारे चैनल पर पहली बार आए हैं तो हमारे चैनल factscreatorji को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन भी दबा दें।